नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष है। आज हम बात करेंगे Modern History Part-4 की, जिसमें टोटल 20 क्वेश्चन हैं। और आपको बता दें 20 क्वेश्चन आपको डेली यहाँ अपलोड किए जाते हैं वीडियो, जो कि एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आज हम जिस Modern History में जिस पार्ट की बात करेंगे, आज पार्ट चौथा है। तो पार्ट चौथा में बेसिकली 1857 की क्रांति से और कुछ अन्य जन विद्रोह से संबंधित क्वेश्चन है, तो इसको हम आज विस्तार से देखेंगे। तो चलिए, इससे पहले आपको बता दें, यदि आप वीडियो पर या चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन बनी होगी उसको दबा लीजिए ताकि आपको नए वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो और वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। चलिए हम आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, 1857 के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? यहाँ पर देखिए आपके ऑप्शन है अजीमुल्लाह है, ब्रिजिस कादिर, बख्त खान, हसन खान। देखिए 1857 के विद्रोह के दौरान जो बहादुर शाह थे उन्होंने बख्त खान को, किसको? बख्त खान को साफ साहब ए आलम, क्या साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था। तो जो बख्त खान था, बख्त खान एक पख्तून था, वो ईआईसी यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी में सूबेदार के पद पर नियुक्त था और कंपनी की ओर से उसने प्रथम अंग्रेज अफगान युद्ध में भाग लिया था। ठीक है, ये कंपनी की तरफ से भागा था। और बहादुर शाह ने अपने बड़े पुत्र मिर्जा मुगल अथवा मिर्जा जहीरुद्दीन, जिनका दो नाम उपनाम में है, एक मिर्जा मुगल, इनका उपनाम है मिर्जा जहीरुद्दीन, को मुख्य सेनापति घोषित किया। किंतु विद्रोह में वास्तविक नेतृत्व बख्त खान के पास था। यहाँ पे आपके सी ऑप्शन से हो जाएगा बख्त खान, यानी कि 1857 के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने बख्त खान को साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था। अगला देखिए दूसरा क्वेश्चन है, 1857 के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी। यहाँ पर आपके ऑप्शन भी है, चार ऑप्शन देख लीजिए। कानपुर में विद्रोह और नाना साहब का नेतृत्व संभालना, बेगम हजरत महल द्वारा अवध का नेतृत्व, सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना या झांसी की रानी का विद्रोह। यहाँ पर क्वेश्चन है कि 1857 की स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित पहली घटना थी। ये सभी अगर देखा जाए तो सभी घटनाएं 1857 की क्रांति से संबंधित है, लेकिन यहाँ पर पहली घटना से संबंधित देखना है। यहाँ पर सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना पहली घटना है। देखिए कब हुआ था, 11 मई को, ठीक है, 11 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को, ठीक है, ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली से, दिल्ली में मेरठ से आए कुछ सिपाहियों के दस्ते ने मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय से यह अपील की कि भैया आप सम्राट बन जाओ और इन सिपाहियों का नेतृत्व संभाल लो। तो इस प्रकार सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना पहली घटना थी। यानी कि कहाँ से गए थे? दिल्ली में भैया गए थे। कहाँ से गए थे? मेरठ से गए थे। मेरठ से पहुंच गए दिल्ली के लाल किले में। किसके पास पहुंच गए? मुगल बादशाह यानी कि मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय के पास पहुंच गए। उनसे हाथ गोड़ जोड़कर विनती की कि भैया आप हमारे विद्रोह का नेतृत्व कर लीजिए, आप हमारे विद्रोह का नेतृत्व स्वीकार कर लीजिए। तो यहाँ पर आपका जो क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता संग्राम से पहली जो घटना थी वो सैनिकों के दिल्ली, सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। अब बाकी आप चीज़ देखिए, जैसे कानपुर में भी जो विद्रोह हुआ तो कानपुर विद्रोह कब हुआ था? वो पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। बाकी आप ये जो बेगम हजरत महल है वो जब विद्रोह हुआ था वो तीस मई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था, वो भी लखनऊ में हुआ था। झांसी की रानी यानी कि जो झांसी की रानी जो लक्ष्मीबाई है उन्होंने विद्रोह किया था, वो जून अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह किया था। तो इस तरह से अगर हम देखते हैं तो जो हमारा सटीक ऑप्शन सही हो रहा है वो सी ऑप्शन सही हो रहा कि सैनिकों का दिल्ली के लाल किले पर पहुंचना। ठीक है, अगला है क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था कमल और रोटी, बाज, रुमाल, दो तलवार। तो देखिए आपको बता दें कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में उस समय जो प्रतीक था वो कमल और रोटी था। ठीक है, तो इसलिए हमारा ए ऑप्शन सही हो जाएगा, कमल और रोटी। ध्यान रखिएगा क्वेश्चंस जो भी यहाँ पे आपके साथ पुटअप किया जा रहा है ये सभी प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में पूछे गए क्वेश्चन हैं, तो जिसके आने की संभावना है तो आप लोगों को ये क्वेश्चन ध्यान में रखना है और ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से सुनना है। चलिए आगे की तरफ चलते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है देखिए, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस उसके मित्र ने धोखा दिया है, ठीक है, तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया। यहाँ नाना साहब हैं, कुंवर सिंह, खान बहादुर खान या तात्या टोपे। तो यहाँ पर चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन में आपको चूज करना है। तो यहाँ पर जो सटीक आंसर सही है वो डी ऑप्शन हो जाएगा, तात्या टोपे। देखिए मैं आपको तात्या टोपे के एक संक्षिप्त विवरण आपको बता देता हूँ। देखिए तात्या टोपे जिनका नाम रामचंद्र, ठीक है, रामचंद्र पांडुरंग था, यानी कि तात्या टोपे को रामचंद्र पांडुरंग के नाम से भी जाना जाता है। तो इन्हों ये अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह के एक बहुत प्रमुख नेता थे, जाने माने नेता था। तो इनका जो जन्म हुआ था वो महाराष्ट्र में हुआ था, महाराष्ट्र के ए ओला गांव में। ए ओला, ध्यान रखने क्या, महाराष्ट्र में कहाँ पे, ए ओला गांव में, ठीक है। तो इनके जो पिता थे पांडुरंग राव, जो इनके पिता थे वो क्या हुए, पिता के साथ बिठूर आ गए थे, जहां इन्होंने पेशवा के दत्तक पुत्र नाना धोंधो पंत, जिन्हें नाना साहब के नाम से जाना जाता है, और महाराज माधो सिंह से मित्र बन गए। ठीक है, यहाँ पर दो, दो व्यक्ति से मित्र बन गए, एक नाना धोधो पंत जिसे नाना साहब कहते हैं और दूसरा महाराज माधव सिंह। इन दोनों से कौन मित्र बना? जो उनके पिताजी तात्या टोपे के पिता पांडुरंग राव टोपे मित्र बन गए। ठीक है, जब डलहौजी अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में, कब ध्यान रखना है, डलहौजी पे यहाँ नाम ले रहा हूँ, जब डलहौजी अठारह सौ इक्यावन में नाना साहब को उनके पिता को, ठीक है, नाना साहब को उनके पिता की पेंशन से वंचित कर दिया, यानी कि डलहौजी ने नाना साहब के पिता का पेंशन बंद कर दिया, तो उधर जो तात्या टोपे पहले से ही ब्रिटिश को अपना शत्रु मान चुके थे, तात्या टोपे मान चुके थे, दोनों ने मिलकर कानपुर में ईस्ट इंडिया कंपनी की भारतीय टुकड़ियों को टुकड़ियों को जीतकर नाना साहब के आधिपत्य को स्थापित किया। तो तात्या स्वयं सेना के कमांडर इन चीफ बन गए थे। अब नाना साहब से अलग होने के बाद, ध्यान रखना, नाना साहब से अलग होने के बाद तात्या टोपे अपना मुख्यालय कालपी ले गए। कहाँ पे ले गए? कालपी ले गए और रानी लक्ष्मीबाई से हाथ मिला लिया। दोनों ने मिलकर बुंदेलखंड क्षेत्र में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया। तो उस समय सर जनरल ह्यूरोज ने, कौन? जनरल ह्यूरोज, ठीक है, जनरल ह्यूरोज ने ग्वालियर के एक ऐतिहासिक युद्ध में उन्हें हरा दिया और वहीं पर रानी लक्ष्मीबाई वीरगति को प्राप्त हो गई, यानी कि उनका देहांत हो गया। ग्वालियर खो देने के बाद तात्या टोपे ने सागर व नर्मदा क्षेत्र तथा खानदेश और राजस्थान क्षेत्र में सफलतापूर्वक गोरिल्ला युद्ध किया। अब गोरिल्ला युद्ध क्या है? बारी बारी युद्ध करते थे, अचानक युद्ध करते थे, पीछे पीछे से युद्ध करते थे, गोरिल्ला टाइप के युद्ध करते थे। ठीक है, गोरिल्ला युद्ध का संचालन किया। तो एक वर्ष तक अंग्रेजी सेनाएं उन्हें पकड़ नहीं सकी, यानी कि पकड़ने बिल्कुल टोटली नाकाम हो गई। और फिर क्या हुआ, उनका एक मित्र था मान सिंह, ठीक है, क्या था, मान सिंह एक मित्र था, उन्होंने धोखा दे दिया। मान सिंह ने उनको धोखा दिवा के पकड़ा दिया। और पकड़वाया कहाँ? पारों के जंगल में, जहाँ कैंप लगाकर अपना सो रहे थे, आराम कर रहे थे। यहाँ से उन्हें पकड़कर शिवपुरी लाया गया और सैनिक अदालत में 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को, 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को फांसी दे दी गई। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर डी ऑप्शन से जाएगा तात्या टोपे। तात्या टोपे को मित्र कौन था जिसने धोखा दिया? मान सिंह था। ठीक है, ध्यान रखना है।
चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ लेंगे। कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख नायक थे। वह निम्नलिखित में से किससे संबंध थे, किस राज्य से संबंध थे, यानी कि बिहार से, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर जो ऑप्शन आपका हो जाएगा सही वो बिहार होगा। तो जो कुंवर सिंह थे वो बिहार राज्य से संबंधित थे। तो बिहार राज्य से संबंधित यानी कि बिहार के आरा जिले से, ठीक है, बिहार के आरा जिले से संबंधित थे। जब वह अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया तो उनकी जो उम्र थी वो 80 साल थे, यानी कि 80 साल के उम्र में उन्होंने विद्रोहियों का, अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया। तो ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन में जगदीशपुर में विद्रोह, विद्रोह की अगुवाई की थी, ठीक है। इनके प्रकृति ने मतलब प्रकृति ने उन्हें बहुत अदम्य शौर्य, साहस, वीरता, सेना नायक के आदर्श गुणों से एकदम मंडित कर दिया था। तो इसी कारण उन्हें सही रूप में विद्रोह के दौरान बिहार का शेर यानी कि बिहार का सिंह माना जाता था। उन्हें शाहाबाद जिले में अंग्रेजों की सत्ता का तख्ता पलट किया और अपनी सरकार स्थापित की। वह कानून सॉरी वह कानपुर पर वह कानपुर पर संयुक्त आक्रमण के लिए नाना साहब की मदद की, ठीक, नाना साहब की मदद की और कहाँ बढ़े, कल्पी की ओर आगे बढ़ के। वह विद्रोह की मसाल को रोहतास, मिर्जापुर, रीवा, बांदा, लखनऊ तक ले गए, जहां तक उनका अत्यंत सम्मानपूर्वक स्वागत किया गया। अपनी अंतिम सफलता के रूप में उन्होंने अपने गृहनगर जगदीशपुर के निकट अंग्रेजों को बुरी तरह पराजित किया। इस युद्ध के दौरान कुंवर सिंह बहुत बुरी तरीके से घायल हो गए और 26 अप्रैल, कब? 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को, ध्यान रखना 26 अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को उनकी मृत्यु हो गई। और उनकी मृत्यु के बाद उनके भाई अमर सिंह ने दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी तक अंग्रेजों के साथ संघर्ष जारी किया, सॉरी साथ नहीं विरुद्ध जारी किया, अंग्रेजों के विरुद्ध संघर्ष जारी किया। अगला देखिए छठवां है, निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो कौन भैया अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? मौलवी अहमदुल्ला शाह थे, मौलवी इमदादुल्लाह, मौलाना फजले खैराबादी, नवाब लियाकत अली। तो आपको बता दें कि जो मौलवी अहमदुल्लाह शाह थे वह अंग्रेज के सबसे कट्टर दुश्मन था। यहाँ पर ए ऑप्शन से हो जाएगा मौलवी अहमदुल्लाह शाह। देखिए मौलवी अहमदुल्लाह शाह ने फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया था, ठीक है, कहाँ पे? फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। तो वह अंग्रेज के सबसे कट्टर दुश्मन थे। पहली बात आपको बता दें कि इनका घर फैजाबाद नहीं था, जो इनका मूल घर था वह तमिलनाडु के अर्काट में था, लेकिन वह फैजाबाद में आकर बस गए। उन्होंने भारत के विभिन्न धर्मानुयायियों का आह्वान करते हुए कहा कि सारे लोग सारे लोग काफिर, अंग्रेजों के विरुद्ध खड़े हो जाओ और उन्हें भारत से बाहर खदेड़ दो। इनके बारे में अंग्रेजों ने कहा है कि अदम्य साहस के गुणों से परिपूर्ण और दृढ़ संकल्प संकल्प वाले व्यक्ति तथा विद्रोहियों में सर्वोत्तम सैनिक है। इनकी गिरफ्तारी के लिए सर, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो पचास हज़ार रुपये का इनाम भी रखा हुआ था। तो ध्यान रखना है कि मौलवी मौलवी अहमदुल्लाह साहब फैजाबाद में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व संभाला था। तो जो अहमदुल्लाह शाह थे वह अंग्रेजों के सबसे कट्टर दुश्मन थे। इनका जो मूल घर था वो फैजाबाद नहीं था, वो तमिलनाडु के अर्काट में था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ेंगे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से निम्नांकित में कौन संबद्ध नहीं था? बेगम हजरत महल, कुंवर सिंह, ऊधम सिंह, मौलवी अहमदुल्लाह। यहाँ पर ध्यान रखना है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित नहीं है या संबंध नहीं है। तो देखिए जो बेगम हजरत महल थी वह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित हैं। कहाँ पे ये इन्होंने नेतृत्व संभाला था? लखनऊ में इन्होंने नेतृत्व संभाला था। कौन? बेगम हजरत महल। और जो कुंवर सिंह थे, कुंवर सिंह बिहार में नेतृत्व संभाले थे और मौलवी अहमदुल्लाह ये फैजाबाद में संभाले थे। ठीक है, तो यानी कि जो ए, बी और डी है ये ऑप्शन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित रखते हैं। अब जो बच गए हैं ऊधम सिंह, ऊधम सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित नहीं है। यह पंजाब के क्रांतिकारी थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने के लिए उन्होंने तत्कालीन पंजाब के गवर्नर माइकल ओडायर की लंदन में मार्च 1940 में हत्या कर दी थी। ठीक है, अब जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ था, तो 1940 में किसकी हत्या कर दी? माइकल ओडायर को। कहाँ पे हत्या की थी? लंदन में की थी। कौन किया था? ऊधम सिंह ने किया था। उसके बाद इनको गिरफ्तार कर गिरफ्तार कर लिया गया, फिर मृत्युदंड दे दिया गया। तो कुल मिला के हम कह सकते हैं कि ऊधम सिंह से संबंधित अठारह सौ सत्तावन की क्रांति नहीं है। ठीक है, या अठारह सौ सत्तावन से संबंध नहीं रखते, इसलिए हमारा ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए आठवां है, निम्नलिखित वर्गों में इसे वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया है? ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था। ध्यान रखना यहाँ पे नहीं लिया था। खेतिहर मजदूर, साहूकार, कृषक, जमींदार। निम्नलिखित कूटों से अपना उत्तर चिन्ह, केवल एक, एक और दो, केवल दो, दो और चार। तो यहाँ पर आप आपका जो भी डी ऑप्शन, सॉरी, जो भी आपका ऑप्शन हो सही होगा वो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, दो और चार। ठीक है, यानी कि जो दो है साहूकार और जमींदार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में या अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह में भाग नहीं लिए थे। अब देखिए मैं आपको अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में थोड़ा बहुत विवरण दूंगा, संक्षिप्त विवरण दूंगा। अगर आपको इससे ज़्यादा बड़ा रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से Modern History का वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, पूरा आपको वहां वीडियो का लेक्चर मिल जाएगा। देखिए 1857 का विद्रोह बहुत बड़े क्षेत्र में फैला था। आपको हम बता देंगे, बहुत छोटे ही बहुत संक्षिप्त में आपको समझा रहे हैं कि 1857 का विद्रोह बहुत बड़े क्षेत्र में फैला था और इसे जनता का व्यापक समर्थन मिला था, यानी कि जो जनता थी वो समर्थन कर रही थी। फिर भी पूरे देश को, ध्यान रखना है, फिर भी पूरे देश को या भारतीय समाज के सभी अंगों तथा वर्गों को यह अपनी लपेट में नहीं ले सका। ध्यान रखना है, इसे जनता का सब व्यापक समर्थन तो प्राप्त था, लेकिन फिर भी भारतीय समाज के सभी अंगों और वर्गों को अपनी लपेट में नहीं ले सका या दक्षिणी भारत और पूर्वी और पश्चिमी भारत के अधिकांश भागों में नहीं फैल सका। कहाँ कहाँ? दक्षिणी भारत और पूर्वी और पश्चिमी भारत के अधिकांश भागों में नहीं फैल सका। भारतीय रजवाड़ों के अधिकांश शासक और बड़े जमींदार पक्के स्वार्थी और अंग्रेजों की शक्ति के से भयभीत थे और वह विद्रोह में शामिल नहीं हुए। जैसे ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर, हैदराबाद के निजाम, जोधपुर के राजा, भोपाल के नवाब, पटियाला, नाभा और जींद के सिख शासक तथा पंजाब के दूसरे सिख सरदार, कश्मीर के महाराजा और दूसरे अनेक सरदारों जैसे और बड़े जमींदारों ने विद्रोह को कुचलने में अंग्रेजों की सक्रिय सहायता की। अर्थात ये जो लोग थे, यानी कि इंदौर के होलकर, ग्वालियर के सिंधिया, जोधपुर के राजा, ये सभी क्या काम, इन्होंने अंग्रेजों की मदद की और जो भारतीय जनमानस थी उनके विद्रोह को दबा दिया। तो गर, उस समय जो 1857 का जो विद्रोह हुआ था, उस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड कैनिंग ने खुद कहा, अपनी एक बात कही, अपनी एक टिप्पणी कही कि इन शासकों द्वारा, कौन शासकों द्वारा, यही ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर, हैदराबाद के निजाम, जोधपुर के राजा, यही सब शासक, इन शासकों द्वारा सरदारों ने तूफान के आगे बांध तरंगरोधक की तरह काम किया, वरना यह तूफान एक ही लहर में हमें बहा ले जाता। उच्च तथा मध्य वर्गों के अधिकांश लोग विद्रोहियों के आलोचक थे। विद्रोह में शामिल अवध के बहुत से तालुकेदार, यानी कि जो बड़ी जमींदार थे, ने अंग्रेजों से यह आश्वासन पाया कि उनकी जागीरें वापस मिल जाएंगी, तो विद्रोह से किनारा कर लिए। ग्रामीण जनता ने हमलों का निशाना सूदखोर साहूकार थे। जो ग्रामीण जनता थे, यानी कि जो 1857 की क्रांति को उनका क्या था, उनका जो हमला था, हम जो हमला का निशाना था वो किसके ऊपर था, सूदखोर साहूकार, इसलिए वह स्वाभाविक तौर से विद्रोह के शत्रु हो गए। तो आधुनिक शिक्षा प्राप्त भारतीयों ने भी विद्रोह का साथ नहीं दिया था। शिक्षित भारतीय देश का पिछड़ापन समाप्त करना चाहते थे। उनके मन में यह गलत विश्वास भरा था कि अंग्रेज आधुनिकीकरण के यह काम पूरा करने में उनकी सहायता करेंगे। तो यहाँ पर जो भी थे, यानी कि खेतिहर मजदूर और बेचारे कृषक ही इसमें भाग लिए थे। ठीक है, ये दो ऑप्शन भाग नहीं लिए थे, इसलिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था? ध्यान रखना है यहाँ से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था। झांसी, चित्तौड़, जगदीशपुर, लखनऊ। देखिए आपको बताते चलें जो झांसी का यानी कि झांसी में जो विद्रोह हुआ था किसके नेतृत्व में हुआ था? रानी लक्ष्मीबाई के नेतृत्व में। चित्तौड़ में अभी ऑप्शन छोड़े रहिए। जगदीशपुर में किसके नेतृत्व में हुआ था? कुंवर सिंह के नेतृत्व में हुआ था। और जो लखनऊ में हुआ था विद्रोह वो किसके नेतृत्व में हुआ था? बेगम हजरत महल। यानी कि ये तीन ए सी डी ये तीनों किससे है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित था। अब बच गया आपका ऑप्शन बी, चित्तौड़ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं था। ठीक, बाकी सब विद्रोह से प्रभावित था, इसलिए बी ऑप्शन यहाँ पर आपके सही हो जाएंगे, चित्तौड़। अगला क्वेश्चन देखिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नी-, नीचे दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर चुनना है। सूची एक है, सूची दो है, ध्यान रखिएगा। झांसी सूची एक में है झांसी, लखनऊ, कानपुर, फैजाबाद। इधर है आपका सूची दो में मौलवी अहमद शाह, अजीमुल्ला खां, बेगम हजरत महल, रानी लक्ष्मी बाई। बाकी आपके जो कूट दिए गए हैं, नीचे कूट है ए बी सी डी करके है, चार तीन दो एक है, चार दो तीन एक है, तीन चार दो एक, एक दो तीन चार। तो यहाँ पर आपको मिलान करना है। चलिए हम लोग आप मिलान कर लेते हैं। झांसी, झांसी किससे संबंधित है? आप सभी को पता है कि रानी लक्ष्मीबाई, यानी कि ए का फोर हो जाएगा, ध्यान रखना है ए का फोर हो जाएगा। लखनऊ किससे संबंधित है? लखनऊ में जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, वो कि, उन जो विद्रोह हुआ था उसका नेतृत्व किसने संभाला था? बेगम हजरत महल, यानी कि आप इसका तीन हो जाएगा, फोर थ्री हो जाएगा। कानपुर में कौन था? अजीमुल्ला खां, यानी कि दो हो जाएगा। और जो फैजाबाद में था वो मौलवी अहमद शाह था, ठीक है, ये एक हो जाएगा। चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, तो देख लेते हैं चार तीन दो एक कहाँ पे है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, चार तीन दो एक, यानी कि ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Dalhousie, Lord Minto, Lord Canning, Lord Bentinck. तो यहाँ पर आपको मैंने अभी पिछले ही क्वेश्चन में बताया था, इसके पिछले के पिछले वाले जस्ट क्वेश्चन बताया था, तो उसमें मैंने बताया था लॉर्ड कैनिंग। तो लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था, ठीक है। इसका जो कार्यकाल था, यानी कि सी ऑप्शन से हो जाएगा, इसका जो कार्यकाल था वो अठारह सौ छप्पन से, ठीक है, अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ ईस्वी था। देखिए लॉर्ड कैनिंग भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल था और ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्ति भारत का पहला वायसराय था, ठीक है।
चलिए अगला देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा अठारह सौ अट्ठावन का उद्देश्य क्या था? भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने के किसी भी विचार का परित्याग करना, भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना, भारत के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार का नियमन करना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक और दो, केवल दो, एक और तीन, एक दो और तीन। देखिए ब्रिटिश सरकार ने, ठीक है, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी अट्ठारह सौ अट्ठावन में एक अधिनियम लागू किया था, ठीक है, आपको बता देंगे हम, उसके बाद ही बताएंगे ऑप्शन कौन सा सही होगा। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में एक अधिनियम लागू किया जिसे भारतीय प्रशासन सुधार संबंधी अधिनियम कहते हैं। क्या कहते हैं? भारतीय प्रशासन सुधार संबंधी अधिनियम कहते हैं। इस अधिनियम के द्वारा भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन का अंत कर दिया गया, ठीक है। कौन सी कंपनी, कौन से अधिनियम के द्वारा? भारतीय प्रशासन सुधार संबंधी अधिनियम के तहत क्या अंत कर दिया गया? East India company, East India company के शासन का अंत कर दिया गया और ब्रिटिश सरकार ने भारतीय प्रदेशों को, भारतीय राज्यों का प्रबंध सीधा अपने हाथों में ले लिया, यानी कि ब्रिटिश क्राउन में ले लिया। तो इस अधिनियम के तहत अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में महारानी विक्टोरिया ने एक घोषणा की जिसमें यह उद्घोषित किया कि अब से भारत का शासन ब्रिटिश शासक के द्वारा व उनके लिए सेक्रेटरी ऑफ स्टेट द्वारा चलाया जाएगा। तो गवर्नर जनरल को वायसराय की पदवी भी दी गई, जिसका अर्थ था कि वह राजा का प्रतिनिधि था। अगर संक्षेप में बात करें तो भारत में ब्रिटिश सर्वोच्च सर्वोच्चता सुदृढ़ रूप से स्थापित कर दी गई। साथ ही महारानी विक्टोरिया ने घोषणा की कि देसी राज्यों को यह आश्वासन दिया गया कि उनका अस्तित्व बना रहेगा। स्पष्ट है कि भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने की किसी भी विचार का परित्याग करने की घोषणा की गई। ठीक, यहां पर अगर हम बात करेंगे तो आप देखिए, अब यहाँ देखिए आपका कथन भी देख लीजिए। भारतीय राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाने की किसी विचार का परित्याग करना बिल्कुल सही हो जाएगा, ये कथन बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा है भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत रखना, ये भी सही हो जाएगा। लेकिन आपने ये नहीं पढ़ा होगा भारत के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार का नियमन करना, नहीं, आपने ये नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि भारत के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापार नियमन इससे संबंधित नहीं है। इसमें क्या कहा गया था कि ब्रिटिश सरकार, यानी कि अब क्या होगा, जो भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी है, ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन का अंत कर दिया गया, अब सीधा कहाँ ले लिया गया, ब्रिटिश क्राउन के हाथ में आ गया। तो इसलिए कथन एक और दो सही है और तीसरा कथन बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा है, एक और दो, केवल एक, केवल एक से होगा, एक और दो।
अगला देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के ठीक बाद बंगाल में निम्नलिखित में से कौन सा विप्लव हुआ? सन्यासी विद्रोह, संथाल विद्रोह, नील विद्रोह, पाबना विद्रोह। देखिए अठारह सौ सत्तावन की बाद के जो विद्रोह है और जो पहले के विद्रोह हैं, इससे संबंधित जो वीडियो है, इसका इसका जो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, आप वहां से वीडियो को देख सकते हैं। तो आपको वहां पर डिटेल एकदम बढ़िया से समझाया गया है, आप वहां से वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर अगर कुछ भी छूटता है, मान लो कोई भी टॉपिक छूट जाता है क्वेश्चन में समझाने में, तो आप वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं और वीडियो को अपना जो ज्ञान लेवल है वो बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर हम बहुत कम मात्रा में समझेंगे। देखिए, तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के ठीक बाद बंगाल में निम्नलिखित में से कौन सा विप्लव हुआ? देखिए, सन्यासी विद्रोह कब हुआ था? आप सभी लोगों को पता होगा, सन्यासी विद्रोह जो हुआ था सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ ईस्वी तक, और जो संथाल विद्रोह हुआ था वो अठारह सौ छप्पन, ठीक है, कब हुआ था? अठारह सौ छप्पन पचपन में, यानी कि अठारह सौ पचपन छप्पन के आसपास हुआ था। और नील विद्रोह हुआ था वो हुआ था अठारह सौ उनसठ साठ में, ये नील विद्रोह हुआ था। और जो पाबना विद्रोह हुआ था वो अठारह सौ तिहत्तर और छिहत्तर में हुआ था, अठारह सौ तिहत्तर से छिहत्तर तक। आप खुद ही बताइए कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद कौन सा विद्रोह हुआ होगा। इसमें सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, यानी कि नील विद्रोह। क्यों? क्योंकि नील विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ उनसठ साठ में। सन्यासी विद्रोह कब हुआ था? सत्रह सौ तिरसठ अठारह सौ में। अब ये अठारह सौ सत्तावन के पहले हुआ था। अब सत अठारह सौ सत्तावन के पहले यानी कि ये दोनों विद्रोह हुए थे, सन्यासी विद्रोह और संथाल विद्रोह। क्योंकि संत देखिए सन्यासी विद्रोह अठारह सौ सॉरी सत्रह सौ तिरसठ से अठारह सौ के बीच में हुआ था और अठारह सौ पचपन छप्पन में संथाल विद्रोह हुआ था। पाबना विद्रोह हुआ अठारह सौ तिहत्तर छिहत्तर के। तो जो अठारह सौ सत्तावन क्रांति के ठीक बाद हुआ था वो अठारह सौ उनसठ साठ में हुआ था नील उपद्रव या नील विद्रोह, इसलिए सी ऑप्शन सही हो जाएगा, नील विद्रोह। अगला क्वेश्चन देखिए, बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंदमठ का कथानक आधारित है चुआर विद्रोह पर, रंगपुर तथा दिनाज के विद्रोह पर, विष्णुपुर तथा बीरभूम में हुए विद्रोह पर या सन्यासी विद्रोह हुआ। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सन्यासी विद्रोह पर, ठीक है, यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सन्यासी विद्रोह, यानी कि आनंदमठ में जो कथानक प्रकाशित किया गया है, कथानक की बात की गई है, वो सन्यासी विद्रोह पर ही बात की गई है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? यहाँ सही सुमेलित नहीं है। पाबना विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ तिहत्तर। दक्कन किसान विद्रोह अठारह सौ पचहत्तर, सन्यासी विद्रोह अठारह सौ चौरानवे, कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस बत्तीस। तो यहाँ पर कौन सा कथन यानी कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है उसको चुनना है। तो देखिए जो पाबना विद्रोह हुआ था अठारह सौ तिहत्तर में हुआ था, ये बिल्कुल सही है।
दक्कन किसान विद्रोह 1875 में हुआ था, ये बिल्कुल सही है। सन्यासी विद्रोह कब हुआ था? ये अठारह सौ चौरानवे में नहीं हुआ था, ये सत्रह सौ तिरसठ में ईस्वी में हुआ था, ठीक है, सत्रह सौ तिरसठ या अठारह सौ ईस्वी तक हुआ था। और जो कोल विद्रोह है वो अठारह सौ इकतीस ईस्वी में हुआ था, इसलिए डी ऑप्शन भी सही हो जाएगा। यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन मेल नहीं खा रहा, यानी कि सी ऑप्शन सुमेलित नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, तो जो नहीं वाला है सन्यासी विद्रोह है अठारह सौ चौरानवे, यही सुमेलित नहीं है, इसलिए सी ऑप्शन सही हो जाएगा, सन्यासी विद्रोह। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, पागल पंथ की स्थापना किसने की थी? बुल्ले शाह, करम शाह, यदुवेंद्र सिंह, स्वामी सहजानंद। तो आपको बता दें, देखिए पागल पंथ क्या था ना, पागल पंथ एक अर्ध धार्मिक संप्रदाय था, ठीक है। यह क्या था? यह गारो जनजाति से संबंधित विद्रोह था, ठीक है। कहाँ से? गारो जनजाति से संबंधित विद्रोह था, जिसे उत्तरी बंगाल के करम शाह ने चलाया था। कौन चलाया था? करम शाह। तो करम शाह के पुत्र तथा उत्तराधिकारी टीपू धार्मिक और राजनैतिक उद्देश्यों से प्रेरित था, ठीक। उसने जमींदारों के द्वारा मुजारों पर, टीनेंट्स पर किए गए अत्याचारों के विरुद्ध आंदोलन चलाया था। यहाँ पर अब पागलपंथ की स्थापना कौन किया था? करम शाह ने किया था, ठीक है, इसलिए बी ऑप्शन से हो जाएगा करम शाह। अगला क्वेश्चन देखिए, बघेरा विद्रोह कहाँ हुआ था? सूरत, पुणे, कालीकट, बड़ौदा। यहाँ पर डी ऑप्शन से हो जाएगा बड़ौदा में हुआ था। जो बघेरा विद्रोह हुआ था बड़ौदा में हुआ था। देखिए बघेरा विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ अठारह में, ठीक। किसके विरुद्ध हुआ था? वो अंग्रेज के विरुद्ध हुआ था। किसके विरुद्ध हुआ था? अंग्रेज के विरुद्ध हुआ था। कहाँ हुआ था? बड़ौदा में हुआ था। तो बड़ौदा के गायकवाड़ों ने अंग्रेजी सेना की सहायता से बेघरों से अधिक कर अधिक कर एकत्र करने का प्रयत्न किया, जिसके परिणाम स्वरूप बघेरा सरदारों ने विद्रोह कर दिया। 1818-1819 ईस्वी के मध्य अंग्रेजी प्रदेश पर भी आक्रमण कर दिया। यह विद्रोह 1820 ईस्वी के आसपास समाप्त हो गया था। तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा, बघेरा का बड़ौदा में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, बेल्लोर का विद्रोह किस गवर्नर जनरल के समय हुआ था? Wellesley, Lord Minto, Lord Cornwallis, Sir George Barlow. तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा, सर जॉर्ज बार्लो। ठीक है, देखिए 1806 ईस्वी में सैनिकों ने अपनी सामाजिक तथा धार्मिक रीति रिवाजों में हस्तक्षेप करने के कारण बेल्लोर में विद्रोह कर दिया तथा मैसूर के राजा का झंडा फहरा दिया। बेल्लोर का विद्रोह governor general sir George Barlow के समय हुआ था।
सर जॉर्ज बार्लो का जो कार्यकाल था वो 1805 ईस्वी से 1807 ईस्वी तक था और ये जो विद्रोह हुआ था बेल्लोर का वह 1806 ईस्वी में हुआ था। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, 1855 के संथाल हूल के विद्रोह में, सॉरी संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है हैं? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। भागलपुर के पास मेजर बरोज संथालों से लड़ाई में हार गए। गोक्का गोड्डा का एक महत्वपूर्ण नेता था। इस संदर्भ में महाजन दीनदयाल राय भी एक महत्वपूर्ण नाम है। एक समय था जब मुजफ्फरपुर के निकट गंगा घाटी के क्षेत्र पर संथालों का पूर्ण वर्चस्व था। कूट है केवल एक, एक तीन चार, एक दो तीन, केवल दो और तीन। देखिए यहाँ पर कथन में आपका ये भागलपुर के पास मेजर बरोज संथालों की लड़ाई में हार गए थे, कथन सही है। गोक्का गोड्डा का एक महत्वपूर्ण नेता था, ये भी सही है। इस संदर्भ में महाजन दीनदयाल राय भी एक महत्वपूर्ण नाम है, ये भी सही है। यानी कि जो चौथा कथन है ये जब मुजफ्फरपुर के निकट गंगा घाटी के क्षेत्र में संथालों का पूर्ण वर्चस्व था, ये कथन गलत है, इसलिए हमारा एक दो तीन कथन सही है। यानी कि जो ऑप्शन होगा वो केवल सी ऑप्शन से जाएगा, एक दो तीन। देखिए जुलाई 1855 में, कब? जुलाई 1855 में संथालों ने विद्रोह का बिगुल बजा दिया था। यानी कि जो विद्रोह माना जाता है 1855-56 के आसपास माना जाता है, लेकिन जुलाई 1855 में संथालों ने अपने विद्रोह का बिगुल बजा दिया कि भैया हम तो विद्रोह करेंगे। तो कलकत्ता के मेजर बर्रो, कौन? मेजर बर्रोज, बरोज या बर्रो, मेजर बरोज और पूर्णिया से सेना की एक टुकड़ी संथालों का दमन करने के लिए भेज दिया गया। अच्छा भैया विद्रोह हो गया तो कलकत्ता से मेजर बरोज और पूर्णिया के एक सेना टुकड़ी साथ भेज दिए कि भैया जाओ संथाल का विद्रोह दमन कर दो। और भागलपुर के निकट पीर पैंती के मैदान में, कहाँ पे? पीर पैंती, ध्यान रखना, पीर पैंती के मैदान में संथालों से संघर्ष में पराजित हो गए। कौन पराजित हो गया? यही टुकड़ी सेना। बाद में विद्रोह का दमन कैप्टन अलेक्जेंडर ने किया था। कौन किया था? बाद में जब हुआ था कैप्टन अलेक्जेंडर ने किया था। गोड्डा, गोड्डा जो दूसरा कथन है, देखिए तो गोड्डा है, गोड्डा वर्तमान में झारखंड राज्य के अंतर्गत संथाल परगना में आता है। गोक्को यहाँ का एक बहुत महत्वपूर्ण नेता था। महा महाजन दीनदयाल राय भी एक शोषणकर्ताओं में शामिल थे, जबकि गंगा घाटी क्षेत्र पर संथालों का वर्चस्व नहीं था। यह विद्रोह भागलपुर से वर्धमान तक फैल गया था। इसलिए जो कथन है आपका एक दो तीन ही सही है, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, संथाल विद्रोह के शांत हो जाने के बाद औपनिवेशिक शासन द्वारा कौन सा या कौन से उपाय किए गए? पहला है कथन, संथाल परगना नामक राज क्षेत्रों का सृजन किया गया। दूसरा है किसी संथाल का गैर संथाल को भूमि अंतरण करना गैर कानूनी हो गया। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिया चुनना है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक ना ही दो। देखिए 1855-56 में संथाल विद्रोह हुआ था। आप सभी को पता है कि 1855 और 56 के आसपास में संथाल का विद्रोह हुआ था। तो यह विद्रोह बेसिकली बिहार और उड़ीसा में, कहाँ पे? बिहार और उड़ीसा का एक प्रसिद्ध आदिवासी आंदोलन था। तो यह विद्रोह 1856 ईस्वी तक जारी रहा और अंग्रेज सरकार एक बड़ी सैन्य कार्रवाई के बाद इस विद्रोह को दबाने में सफल हुए थे। ठीक, और कौन दबाया था? उसका नाम था कैप्टन अलेक्जेंडर। तो अंग्रेज सरकार ने अलग संथाल परगना की मांग को मानकर क्षेत्र क्षेत्र में शांति स्थापित की थी। तो इसलिए जो पहला कथन है वो सही हो जाएगा। अंग्रेज ने संथाल परगना की मांग को मानकर क्षेत्र में शांति स्थापित किया था। इसके बाद 1855 में, कब? 1855 में भागलपुर और बीरभूमि का बंटवारा कर संथाल परगना जिला बनाया गया। साथ ही किसी संथाल आदिवासी का गैर संथाल की भूमि अंतरण गैर कानूनी हो गया। यानी कि अब जो संथाल आदिवासी हैं उनकी भूमि को कोई और कब्जा नहीं कर सकता था। झारखंड में जमीन की खरीद फरोख्त हेतु सी एन टी यानी कि छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम और S P T A S P T A Santhal Pargana काश्तकारी अधिनियम और शेड्यूल रेगुलेशन एक्ट प्रभावी है। ये वर्तमान समय की बात है। यानी कि पहला भी कथन सही है, दूसरा भी कथन सही है, इसलिए हमारा जो भी ऑप्शन सही हो जाएगा वो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, एक और दो कथन। तो दोस्तों आज बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं बीस क्वेश्चन के साथ। आपको बता दें इससे पहले कि यह वीडियो आपको कैसे लगा है, अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए तब तक के लिए नमस्कार।